रेट बापस लेने की बात कर रहे हैं, रेट हम बापस ले लेते हैं, पुराने रेट पर ही कुल्चे बेचेंगे 20 रुबे का, पहले का कुल्चे बेचेंगे, जी जी 20 रुबे का ही कुल्चे बेचेंगे, और कलाली वाला कुल्चा पहले 50 का बेचेंगे, नमस्कार मैं हूँ कुल्चे वाला जो की काफी मश्यूर है उद्वंपुर में और उनके साथ नंदू कुल्चे वाला वो बैठे हुए हैं और उनके साथ बाकी भी लोग है ये भी कुल्चा ही बेचते हैं कुल्चा आश्योशेशन के अगर मैं बात करूं ते ये कुल्चा आश्योशेशन के लो होना आया और मुझे यह बुलाया गया कि मैं आप से बात करना चाहता हूं मीडिया के रूब रूब होना चाहता हूं और मैं भी अपनी बात रखना चाहता हूं लेकिन मैं इन से बात करना चाहूंगा सबसे पहले तो आपका वीरा चल में स्वागत है और नमस्कार रभी जी के इसाफ से हमने थोड़ा सा बढ़ाया था हर्ची महंगी होगी थी लेकिन चलो हमारे शहर की जंता को अगर हमारा रेट पर संद नहीं आया तो हम तो आने वाइल टेम पे अगर कभी जूर्ट पड़ी महंगाई और बड़ी तो लोकल लोगों को लोकल कुलचे वाले हैं उनको बडाके उनको बिठाके । कितना बढ़ाना है क्या निक क्या निक बढ़ाना है वो बाद में देखाए जाएगा जात दी कि आपकी आपकी राय ली गई थी कि लोग काफी हैं मार्केट में जो कुल्चे वाले जब हमारी बात उनसे भी तो कुछ लोग तो जानते नहीं थे कि परदान को नहीं किसी को यह पता था कि रेट बढ़ा हुए है तो सबकी सरमती से नहा परदान चुनेंगे और जहां तक कोशिच होगी बहां तक कोई कुल्चे वाला ही परदान बनाएंगे और वो भी लोकल कुल्चे वाले वो परदान बनाएंगे ताकि हम भाई चारे से यहां पे रह सकें सबके साथ, सभी को हमने साथ में लेके चलना है और हम भी 35 साल यहां पे होगे रहते हुए, हम यहां पे रहने आये हैं, बसने आये हैं और हम यहां के लोगों के खिलाप नहीं जा सकते, यहां के लोगों के साथ ही रहना है और मारेंगे भी जे हमें लोकल लोग और बचाएंगे भी हमें जे प्यार भी हमें जे ही करेंगे हमने इनी के साथ रहना है बागी रेट बढ़ने पर किसी को दुख हुआ हो परिशानी हुई हो उसके लिए मैं माफी चाहता हूँ छमा चाहता हूँ आपने देखा कि यह थे मामा कोचे वाला लेकिन मैं नंदू जी से एक सवाल पूछना चाहूंगा नंदू जी कल को अगर आपके पास कोई ग्राक आता है और वो यह कहता है कि डवल मखन डालो डवल मसाला करो तो क्या रेट वही रहेगा या उसे ज्यादा बढ़ाए जाए थोड़ा सा बढ़ाएं गें तो थोड़ा कम बढ़ना था मंगर ज्यादा बढ़ा दिया तो अपके जितने कि उच्छे वाले क्या मानते हैं कि आप 20 रुपे अगर कोई 15 रुपे ले रहा तो उससे आपको पई नहीं नहीं हमें कोई आल है आपने देखा कि ये थे मामा कुल्चे बाला और नंदू कुल्चे बाला इनके साथ और भी लोग बैठे हुएं लेकिन मैं आपको फिर बता दूँ कि इनका रेट जो पुराना था 20 रुपे पर वापस लोटा कुल्चा लेकिन मैं फिर आपको परधान चुर्णने की बात कहीं जारी है लोकल कुल्चे बाला ही परधाना बनाया जाएगा लेकिन कहिन अगें देखें तो अगर इनका ये भी जादा याओन अधर कोई जादा सामान डूटन चाहता है ड большой कुछ क्रवाना चाहता है चाहता विसके पैसे फाल्तू गई है कि गलती से ऐसा हुआ है कि एक दम सा रेट महंगाई देखे महंगाई भी तो है लेकिन कहीं देखे अगर कोई व्यक्ति 15 रुपे कुल्चा बेच रहा है तो वह भी पैसे कमा रहा है ये बात नहीं है कोई अगर 15 रुपे कुल्चा बेचता है उस पर कोई डिपार्टम तो उस पर department भी कारवाई करेगा और department कारवाई कर भी रहा है कहीं कहीं ना कहीं दे पूछताज भी उनकी और से की जा रही है कि rate कि इस तरह से बढ़ाया गया था देखें जब कोई association rate बढ़ाती है पहले तो लगता है कि association register होनी चाहिए और register अगर association होती है वो अगर अपना rate बढ़ाती है तो उससे पहले ये rate बढ़ने से पहले उनका एक फार्म डिपार्टमेंट के पास जाता है खाद पूर्ती विभाग रहता है उसके पास जाता है तसीलदार उधंपुर के पास जाता है वो पास करते हैं तो rate बढ़ाया जाता है घर में बैठे rate नहीं बढ़ाया जाते हैं मैं फिर कई यह कहूंगा कि जैसे नंदू कुल्चेवाला जी होगे मामा जी होगे और इनके साथ जो इनके जितने भी बाहर के जो लोग आये हैं उनका एक ही कहना है कि rate पुराना होगा मैं फिर यहीं दो रहूंगा कि कुल्चा वापस अपने rate पर लोटा 20 रुपए ही कुल्चा लिया जाएगा कैमरा मैन अजे के साथ रभी सिंग वीरा चैनल उधंपुर